Hello and welcome to Pathfinder. तो दोस्तों UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में अक्सर एक सवाल आया करता है जिसमें पूछते हैं कि जानवरों का नाम दे दिया जाता है और उनसे पूछते हैं कि इनमें से कौन सा इंडेंजर्ड है या फिर कौन सा थ्रेटेंड है एज अ होल, तो आइडेंटिफाई करें। तो ऐसा सवाल अक्सर आता है। तो जब भी आप किसी भी स्पीशीज़ को endangered, critically endangered, least concern, near threatened evaluate करते हैं तो वो IUCN के आधार पर करते हैं। IUCN अपनी एक क्लासिफिकेशन रिलीज करती है जो कि हमारा सोर्स होता है इन सारे इवैल्यूएशन का। तो आज की क्लास में हम यही जानेंगे IUCN classification क्या है एंड क्या पैरामीटर्स हैं जो IUCN इस्तेमाल करती है इन क्लासिफिकेशन को बनाने में। तो आज की क्लास इसी पर केंद्रित होने वाली है। रेड डेटा बुक क्या है, red list, pink list, green list क्या है, ये सारी चीज़ें क्या हैं। तो इसे अक्सर UPSC ने बहुत सवाल बनाया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं और दिन शुरू करें। Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर अगर आप देखें तो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हमारे साथ अवेलेबल हैं। जो मुझसे पहली बार जुड़े उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है। अल्टीमेट सरप्राइज 20 बुक्स जिसमें आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही है वो अप्रैल 14 तक एक्सटेंड कर दिया गया है, तो आप अप्रैल 28 तक एक्सटेंड कर दिया गया है, तो जिसके तहत आपको 20 बुक्स एडिशनल मिलेंगे यदि आप एक साल की Subscription लेते हैं। इसके सिवा दोस्तों मेगा Subscription ऑफर भी 28 अप्रैल तक एक्सटेंड कर दी गई है, जिसमें 1 ईयर प्लान 2022 के प्रीलिम्स तक चलेगा, 2 ईयर प्लान प्रीलिम्स 2023 तक रन करने वाली है। लाइकवाइज प्लस एंड आइकनिक दोनों की कॉस्ट आप देख सकते हैं। KC10 code use करने पे आपको 10% ऑफ मिलता है। इसके सिवा दोस्तों अगर आप ऑप्शनल Subscription देखें तो इसकी कॉस्ट है एक साल की चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये after using the code KC10। And at the same time अगर आप चाहें तो ऑप्शनल जीएसटी कॉम्बो भी पैकेजेस ले सकते हैं। आइकनिक प्लस दोनों ही Subscription अवेलेबल है हमारे पास एंड बहुत सारे फ्री टेस्ट सीरीज भी रन किए जा रहे हैं, तो KC10 code से इनको आप अनलॉक कर सकते हैं। एंड अप्रैल 14 से बहुत सारे नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, तो यही वक्त आइडियल है Unacademy Subscribe करने का। Unacademy Combat भी यदि आप देखें तो हर संडे को ऑपरेट कर की जाती है, तो इसका ज़रूर हिस्सा बने। तो इसके साथ दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की क्लास जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो good morning, good morning Rajesh, good morning Pooja, Jai Kiran, good morning. तो आवाज़ क्लियर है, सब कुछ सुनाई दे रहा है, बढ़िया है। चलिए गुड मॉर्निंग ऋषभ, हेमचंद, चलिए आप सबका दिन मंगलमय हो। तो दोस्तों सबसे पहले देखें रेड डेटा बुक है क्या। तो IUCN यही किताब छापती है, रेड डेटा बुक। आप देख सकते हैं अलग अलग किताब है, इनवर्टिब्रेट पे है, प्लांट पे है, प्राइमेट्स ऑफ अफ्रीका, मैमल पे है, तो अलग अलग किताब हैं।
तो ये सब क्या है? IUCN red data book, red data book, red data book, red data book, ये तीन रेड डेटा बुक है, ये एडिशनल पब्लिकेशन है उनकी। बट ऐसे ही वो एक किताब छापती है जिसका नाम क्या है? IUCN red data book. IUCN कौन है? तो IUCN एक ग्लोबल एनजीओ है, international union for the conservation of nature. IUCN क्या है? जाइए जाके मेरे करंट अफेयर्स वाले में एक मैंने एक सीरीज लाई थी, लाया था मैं, जिसमें अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस कवर किए, तो उसमें IUCN कवर किया है। तो IUCN क्या है? ग्लोबल एनजीओ है, जिसका पर्पस क्या है? कंजर्वेशन, biodiversity कंजर्वेशन, Environment के खिलाफ लड़ना, Environment के डिग्रेडेशन के खिलाफ लड़ना और बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करना। तो उसी की बुक है IUCN red data book, एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है जिसमें आप अगर देखो तो जितने भी इंडेंजर्ड स्पीशीज, रेयर स्पीशीज, फिर वो चाहे प्लांट के हों, एनिमल के हों, फंगी के हों, उन सब का वर्णन है कि भाई ये जो जानवर है ये विलुप्ति के कगार पर है, अभी इसके खिलाफ बचाने के लिए काम करना शुरू करो। ये जानवर है, लंगूर है, हनुमान जिसको हम कहते हैं हनुमान लंगूर, तो वो लंगूर है, तो ये लीस्ट कंसर्न है, तो इसको अभी कोई थ्रेट नहीं है। लेकिन कुछ जानवर हैं जैसे टाइगर है, तो वो कहेंगे कि भाई इंडेंजर्ड है बंगाल टाइगर, मतलब क्या हुआ कि अभी इसके, इसको बचाने के लिए आप काम नहीं किए तो आने वाले दिन में एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से अलग-अलग जानवरों को, जानवरों को, प्लांट्स को, फंगाई तक को, उन सब की एक लिस्ट है जिसमें आइडेंटिफाई किया गया है उनको, और उनको अलग-अलग कैटेगरीज में डाला गया है। कुछ ऐसे, कुछ कैटेगरी है नॉट इवैल्यूएटेड, फिर है डेटा डेफिशिएंट कि इस वक्त इनके लिए डेटा ही हमारे पास नहीं है तो इनको अभी इवैल्यूएट नहीं किया गया है। फिर है लीस्ट कंसर्न, यानी कि बिल्कुल खतरा नहीं है, लीस्ट कंसर्न है, और जैसे जैसे आप ऊपर चलते जा रहे हो उसकी एक्सटिंक्शन के कगार पे वो आती जा रही है और फाइनली आप देखो तो एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो इस प्रकार से क्राइटेरिया है। अब जाहिर सी बात है ये क्राइटेरिया अगर बनाए गए हैं तो कुछ पैरामीटर्स होंगे जिनके आधार पे किसी स्पीशीज को इवैल्यूएट किया जाता होगा, तभी तो उनको पता चलेगा ये स्पीशीज इंडेंजर्ड है या क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। कुछ तो मैथमेटिकल पैरामीटर्स होंगे, नंबर में, एरिया कहाँ पे वो रन कर रही है वहां पे कुछ पैरामीटर्स होंगे। तो आज हम वो पैरामीटर्स को भी जानेंगे। तो इसी किताब में अगर आप देखो तो ये जो लाल किताब है इसमें कुछ पन्ने हैं जो पिंक कलर के हैं। तो UPSC ने इसी पर सवाल भी पूछा है, पिंक पेजेस। तो पिंक पेजेस अगर आप देखें तो ये वो स्पीशीज हैं जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं।
क्रिटिकली इंडेंजर्ड मतलब अभी कुछ नहीं किए तो ये स्पीशीज आने वाले दिनों में एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड होंगे, पहले जंगल से खसाफ होंगे और उसके बाद दुनिया से ही खत्म हो जाएंगे। तो ये वो स्पीशीज हैं जिनके, जिनको बचाने के लिए आपको अभी काम करना है। तो इसको क्या कहेंगे? पिंक पेजेस। जैसे किताब होती है तो किताब में कुछ पन्ने आपने कैसे मार्क किया होगा, कुछ पन्ने साइड से आप बुक उठाओगे तो एक मिनट दीजिए मैं आपको किताब के रूप में ही दिखा देता हूं। ये जैसे एक किताब है, इसी प्रकार की किताब है, इसमें यहाँ पे कुछ पन्ने क्या कर दिए जाएंगे, पिंक कलर के ऐसे मार्जिन्स इसके कर दिए जाएंगे। तो इससे क्या पता चलेगा, इस किताब में इतने मोटे पन्ने, इतने ज्यादा पन्ने क्या हैं, पिंक कलर के हैं। ये पन्ने यदि पिंक कलर के हैं मतलब ये वो स्पीशीज हैं जिनको विलुप्ति का खतरा है, आने वाले दिनों में खत्म हो जाएंगे, है ना। आने वाले दिनों में वो एक्सटिंक्ट हो, एक्सटिंक्शन के कगार पे हैं, एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। कुछ पन्ने हैं जो कि हरे रंग के हैं, उनको क्या कहते हैं, ग्रीन पेजेस। ग्रीन पेजेस में वो स्पीशीज हैं जो कभी इंडेंजर्ड थे, इंडेंजर्ड थे किसी जमाने में, पर अब रिकवर हो चुके हैं, यानी कभी वो विलुप्ति के कगार पे थे पर अब उनकी अब उनकी संख्या बढ़ चुकी है, तो वो इस लेवल पे आ गए हैं कि अब उन पे विलुप्ति का खतरा नहीं है। तो दो प्रकार के पन्ने हैं, पिंक पेजेस, ग्रीन पेजेस। किसमें? IUCN red data book. IUCN क्या है? एनजीओ है। क्या इसमें सिर्फ एनिमल है? नहीं, एनिमल को भी है इस किताब में मेंशन, एनिमल भी है, प्लांट्स भी है, फंगी भी है। तो ये सारे स्पीशीज हैं इसमें। चलिए, तो IUCN लेबल है, इंडिविजुअल स्पीशीज को एक्सटिंक्शन के थ्रेट के आधार पे उनको अलग-अलग लेबल पे डाल देती है कि ये स्पीशीज इंडेंजर्ड है, ये स्पीशीज क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ये वल्नरेबल है। तो ये सब तो बात ठीक है, पर वो क्या फैक्टर्स हैं जिस वजह से कोई स्पीशीज ज्यादा वल्नरेबल हो जाता है विलुप्ति का, तो कोई कम, तो वो क्या-क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, आइए पहले उनको एक-एक करके हम आज जानते हैं। चलिए सर, टफ टॉपिक है, मैं उम्मीद करूंगा सर कि आज के बाद भूलूंगा नहीं। ओके संकल्प, बिल्कुल टफ टॉपिक नहीं है, बिल्कुल टफ टॉपिक नहीं है। देखिए मैं आपको बता दूंगा इसमें क्या याद करना है और क्या समझना है, तो बिल्कुल घबराइए मत, जितना बता रहा हूं बस उतना सुनते जाइए, कहानी की तरह कंसेप्ट है पूरा। आइए सबसे पहले कुछ कंसेप्ट्स को जानते हैं कि वो क्या कारण है जिस वजह से कोई स्पीशीज के विलुप्ति के चांसेस ज्यादा होते हैं तो किसी के कम होते हैं। अब मैं कहूं कि कुत्ता विलुप्ति के कगार पे है, अपने domestic animal Canis lupus domesticus, तो चांसेस कम है, तो कुछ तो फैक्टर होंगे। पर टाइगर वो विलुप्ति के कगार पे है, कुछ तो कारण है, कुछ बायोलॉजिकल फैक्टर है। टाइगर क्या है? एपेक्स प्रेडेटर है। एपेक्स प्रेडेटर है तो क्या होगा? टेन परसेंट रूल याद कीजिए। तो टेन परसेंट रूल क्या कहती है? उसके वो ट्रॉफिक, ट्रॉफिक लेवल पे, टॉप ट्रॉफिक लेवल पे है, तो उसके पास एनर्जी क्या आ रही है? बिल्कुल कम आ रही है। तो किसी इकोसिस्टम क्या बहुत सारे टाइगर बर्दाश्त कर पाएगी? नहीं कर पाएगी, कुछ ही टाइगर होंगे उस इकोसिस्टम में, तो टाइगर की मात्रा कम होगी। वहीं कुत्ता प्रोफी-, प्रोलिफेंट ब्रीडर होता है, एक बार में एक कुत्ते के न जाने कितने बच्चे होते हैं और वो बच्चे सर्वाइवल रेट भी ठीक ठाक हो जाते हैं, खाने में भी कुछ ऐसा प्रेफरेंस नहीं है, तो उसकी सर्वाइवल रेट क्या है? रिलेटिवली ज्यादा है। तो इस प्रकार से आइए फैक्टर समझते हैं। पहला फैक्टर है कोई स्पीशीज की पॉपुलेशन कितनी है। यदि उसकी पॉपुलेशन साइज कम है तो क्या होगा? इजीली विलुप्त हो सकता है। डिग्री ऑफ स्पेशलाइजेशन, कोई स्पीशीज है हाईली स्पेशलाइज्ड है कि बस मैं तो यूकलिप्टस का पत्ता ही खाऊंगा और कुछ नहीं खाऊंगा, तो वो स्पीशीज क्या करेगा? ऑब्वियसली अगर, अगर यूकलिप्टस काट दोगे तो कुछ दिनों में मर जाएगा, उसके पास खाना नहीं बचेगा। कोआला, कोआला की बात हो रही है। वैसे ही मैं तो बस बैम्बू का पत्ता खाऊंगा और कुछ नहीं खाऊंगा, तो क्या होगा? कुछ दिनों में अगर बैम्बू खत्म हो गए जंगल बैम्बू के, तो स्पीशीज भी खत्म हो जाएगी। तीसरा है geographic range and degree of fragmentation. वो स्पीशीज जो कि बड़े इलाके में स्प्रेड किए हुए हैं, तो उनकी क्या हो रही है? बड़े एरिया में स्प्रेड किए हुए हैं, तो अलग-अलग जेनेटिक वेरिएंट्स फैले हुए हैं। जब वो इंटरब्रीड करेंगे तो जेनेटिक वेरिएशन और बढ़ती जाएगी। तो अगर मैंने आपको बताया था जब हम जेनेटिक लेवल पे बायोडाइवर्सिटी पढ़ रहे थे, तो क्या कहा था? जितनी ज्यादा जेनेटिक डाइवर्सिटी है स्पीशीज की सर्वाइवल उतनी ज्यादा होती है, तो उतनी ज्यादा होगी। फिर आप देखें तो ज्योग्राफिक रेंज के बाद डिस्ट्रीब्यूशन, यदि स्पीशीज वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, वही पॉइंट है, दूर दूर तक है, तो हो सकता है कि कोई लोकलाइज जगह की Environment बदल जाए तो वहां के स्पीशीज खत्म हो जाएं। पर कोई स्पीशीज है कि वो बस साउथ अमेरिका के यदि इस कोने में पाया जाता है, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो जरा सी यहां पे क्लाइमेट चेंज हुई या जरा सा यहां का डिफॉरेस्टेशन हुआ, ये जंगल साफ हुआ, तो ये स्पीशीज मर जाएंगे। फिर है क्वालिटी ऑफ हैबिटेट। अगर हाई क्वालिटी हैबिटेट है, यानी कि जरा भी डिग्रेड नहीं हुआ है, तो न्यूट्रिएंट्स उसके बरकरार हैं, इंसानों ने उस पर इंटरफेयर नहीं किया है, तो जो उसका नेचुरल इकोसिस्टम है, जिस प्रकार से जो ट्रॉफिक लेवल्स हैं वो सब मेंटेन्ड है, तो स्पीशीज अपना खाना जुगाड़ देगा। ये सब अभी हम डेप्थ में एक एक करके देखने वाले हैं, तो घबराइए मत यदि नहीं समझ आ रहा तो। अभी सब का सब हम डेप्थ में समझने वाले हैं, अभी बस आपको ओवरव्यू दे रहा हूं मैं। नेक्स्ट आप देखें तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सटिंक्शन, तो इन सब के आधार पे मिक्स करके, इन सारे फैक्टर्स के आधार पे कोई स्पीशीज ज्यादा वल्नरेबल होते हैं, कोई कम वल्नरेबल होते हैं।
वैसे ही रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल कितना ज्यादा, एक कोई स्पीशीज होती है कि जैसे एल्बेट्रॉस है, एक बर्ड है, वो आप देखोगे ना तो बहुत टाइम बाद जाके एक अंडा देती है और उससे बच्चे उसके होते हैं। और वहीं आप देखो कोई बड़ा मैमल है तो वो हो सक, कोई छोटा मैमल है जैसे फॉर एग्जांपल रैबिट, वो क्या करता है एक बार में कई बच्चे होते हैं उसके और सर्वाइवल रेट भी हाई होती है। तो ऑब्वियसली जो स्पीशीज ज्यादा बच्चे एक बार में पैदा कर पा रहा है उसकी सर्वाइवल चांसेस थोड़ी ज्यादा हैं। तो बेसिकली स्पीशीज की अलग अलग स्ट्रेटेजीज होती हैं। कोई स्पीशीज क्या करती है, वो ज्यादा बच्चे करती है और उसकी ध्यान नहीं देती। कुछ स्पीशीज होते हैं कि वो कम बच्चे रखते हैं लेकिन उसको बड़े टाइम तक ध्यान रखना होता है। जैसे हाथी है, क्या करता है, थोड़े बच्चे हैं लेकिन लंबे टाइम तक उसका ध्यान रखना पड़ता है। तो आइए इसको अब डेप्थ में एक एक करके डिटेल में समझते हैं। तो जैसा मैंने कहा पहला नैरो ज्योग्राफिक रेंज, तो ये देखिए गोल्डन लायन टैमरिन बंदर है, न्यू वर्ल्ड बंदर है। न्यू वर्ल्ड यानी देखिए हुआ क्या ना, जब यूरोपियंस थे तो उनके पास पहले मैप कहां तक की थी, एशिया मालूम था उनको, यूरोप मालूम था, अफ्रीका मालूम था, इतना ही दुनिया है उनको इतना ही मालूम था। फिर वो यूरोपियंस क्या किए, दुनिया एक्सप्लोर करने चले, तो उन लोगों ने अमेरिका ढूंढा, North America, South America, Australia. तो तब से नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका को न्यू वर्ल्ड कहते हैं। तो वहां के जो बंदर है उनको क्या बोलेंगे, new world monkeys, new world apes. तो ये क्या है, एक न्यू वर्ल्ड मंकी है। तो गोल्डन लायन टैमरिन बस इतने से इलाके में आप देख रहे हो यहाँ पे, इतने ही इलाके में पाया जाता है। तो जरा सी वहां पे डिफॉरेस्टेशन हुई, वहां की इकोसिस्टम बदली, ये गोल्डन लायन टैमरिन एक्सटिंक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए स्मॉल पॉपुलेशन साइज, यदि पॉपुलेशन साइज कम है तो ये देखिए स्नो लेपर्ड 1990 में 7000 थे, 2000 में 4500, 2009 आते आते 3500। तो स्नो लेपर्ड की पॉपुलेशन साइज कम है तो इसकी जेनेटिक डाइवर्सिटी बहुत लो है। लो जेनेटिक डाइवर्सिटी यानी उसके पास जरा भी कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स का प्रभाव बढ़ा तो ये स्पीशीज की विलुप्ति के चांसेस हायर होते हैं। एक बीमारी फैली और लेस जेनेटिक डाइवर्सिटी है तो किसी के पास वो जेनेटिक ट्रेट ना हो कि उस बीमारी से लड़ सकें तो शायद मर जाएं, वो एक्सटिंक्ट हो जाएं। तो लेस वेरिएशन है तो लेस रेजिलिएंट टू चेंज है। नेक्स्ट देखें आप low population density and large territory. तो अगर उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी कम है एंड लार्ज टेरिटरी है, जैसे जायंट पांडा है, जायंट पांडा 5 किलोमीटर स्क्वायर में एक पांडा वहां तक के बैम्बू और घास खाता है, क्योंकि वो बैम्बू खाता है, पांडा बैम्बू खाता है और बैम्बू में खास न्यूट्रिएंट होता नहीं है, तो उसको न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करने के लिए बहुत सारा बैम्बू खाना पड़ता है, तो वो दिन भर खाता ही रहता है लगभग। तो जायंट पांडा का रेंज 5 किलोमीटर स्क्वायर है। अगर रेंज बड़ा है उसका और पॉपुलेशन डेंसिटी कम है और टेरिटरी ज्यादा है, यानी कि उसको सरवाइव करने के लिए एक पांडा को बड़ा इलाके पे निर्भर करना पड़ेगा। तो इस वजह से जो डिफॉरेस्टेशन हो रही है, फॉरेस्ट फ्रैगमेंटेशन हो रही है, तो हो सकता है कि इसका रेंज धीरे धीरे इतने पार्ट में जंगल काट दिया जाए। तो जैसे ही जंगल काट देंगे तो बेचारा बैम्बू अब भूखा रहना शुरू हो जाएगा, तो कुछ दिन में शायद क्या हो जाए, एक्सटिंक्ट हो जाए। तो ये भी एक फैक्टर है। फिर देखते हैं फ्यू पॉपुलेशन। अगर किसी स्पीशीज की पॉपुलेशन बहुत कम है तब उसके सर्वाइवल के चांस कम हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप लेमुर देखो तो लेमुर अगर आप देखो तो बस मेडागास्कर में पाए जाते हैं। तो जो अलग अलग लेमुर के अलग अलग प्रजातियां हैं और हर लेमुर के अलग अलग प्रजातियों की हार्डली एक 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 दो एक दो ग्रुप्स हैं, एक दो इन सारे सब स्पीशीज के अलग अलग एक दो ही ग्रुप्स हैं। तो पॉपुलेशन क्या है उस ग्रुप में बहुत कम है। तो क्या होगा, मतलब चांसेस बहुत कम है, छोटा सा ही पॉपुलेशन ग्रुप है, हार्डली एक ग्रुप है कुछ बीस पच्चीस लेमुर का, इन बीस पच्चीस लेमुर को कुछ हुआ तो लेमुर की एक प्रजाति साफ हो गई। तो ये एक फ्यू पॉपुलेशन है। फिर आप देखें अलग फैक्टर, मैंने कहा लार्ज बॉडी, लार्ज बॉडी हो तो इस वजह से क्या होगा, उसको बहुत ज्यादा खाना चाहिए। एंड एपेक्स प्रेडेटर है, एपेक्स प्रेडेटर है तो टेन परसेंट रूल क्या बोलेगी कि उसके पास आते आते एनर्जी बहुत कम होती है, बॉडी लार्ज है तो उसको शिकार बहुत ज्यादा स्पीशीज का करना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली उसकी रेंज क्या हो जाएगी, खाना लाने के लिए दूर दूर तक भटकना पड़ेगा जंगल में, तब जाके वो अपना खाना जुगाड़ पाएगा। तो इस वजह से क्या हो जाती है, अक्सर इनकी जो फॉर फॉरेस्ट हैं वो डिग्रेड हो जाते हैं, इनका जो खाना है यानी जो बाकी जानवर हैं वो क्या होंगे, इनको आसानी से मिलेंगे नहीं, क्योंकि ये हिरण खाएगा, हिरण क्या खाएगी, हिरण खाएगा घास, और घास वाले इलाके में इंसान ने क्या कर दिया है, ग्रासलैंड्स को बर्बाद करके वहां पे खेती हो रही है, बिल्डिंग बना दिए हैं। तो इस प्रकार से इनका रेंज जो है वो कम होता जा रहा है, तो इनको खाना नहीं मिल रही। और साथ साथ इंसान भी क्या करते हैं, बचा कुचा डेंजर होता है, एपेक्स प्रेडेटर है, इंसान को नुकसान पहुंचा सकता है, तो डेंजर टू ह्यूमंस है। और मजे के लिए हंटिंग भी की जाती है, एज अ ट्रॉफी भी इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों लो रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल। तो यहां पे आप देखिए एल्बेट्रॉस, तो ये एल्बेट्रॉस अगर आप देखो तो एक जोड़ा साल में बस एक अंडा देता है और उसको कई साल तक पालता है, और उसके कई साल बाद जाके एल्बेट्रॉस वापस फीसंड फिकंड होता है, यानी क्या हुआ, वापस से फिसंड होता है, फिसंडिटी कहते हैं, यानी वापस से अगला बच्चा पालने के योग्य, तब तक उसमें अगला बच्चा नहीं आएगा। तो वो वापस फिसेंडिटी अटेन करने के लिए उसे लंबा टाइम लगता है, तो कई साल बाद वो वापस अगला अंडा अगला बच्चा दे सकता है। तो इस वजह से ये क्या करता है, रिप्रोड्यूस स्लोली करता है, इनफ्रीक्वेंटली करता है। मतलब पॉपुलेशन एक बार डिस्टर्ब हो गई तो रिकवरी में बहुत टाइम लगेगा। रैबिट में क्या है, पॉपुलेशन डिस्टर्ब भी हुई तो साल भर में वापस पॉपुलेशन अपनी थ्रेशोल्ड लेवल अटेन कर लेगी। इस केस में वैसा नहीं होगा। नेक्स्ट है दोस्तों सीजनल माइग्रेशन। तो ये भी एक फैक्टर है जो किसी स्पीशीज की कितनी ज्यादा अवेलेबिलिटी है, किसी स्पीशीज की कितनी ज्यादा सर्वाइवेबिलिटी है, वो निर्धारित करेगी। फॉर एग्जाम्पल आप देखें सैल्मन स्पीशीज, ये रिवर में अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम स्विम करते हैं और इस दौरान मल्टीपल हैबिटेट्स में अपना वक्त गुजारते हैं। तो इस वजह से क्या हो जाती है, इनकी जर्नी लॉन्ग होती है एंड इस दौरान इसको मल्टीपल हैबिटेट में ठिकाना ढूंढना होता है। तो इस दौरान मल्टीपल हैबिटेट्स में कोई भी अगर बिगड़ गया तो इनकी सर्वाइवेबिलिटी कम हो जाएगी। बर्ड्स के साथ क्या प्रॉब्लम है, माइग्रेटरी बर्ड्स, यही दिक्कत है। वो साइबेरिया से आते हैं, कई बार सदर्न हेमिस्फीयर तक चले जाते हैं और इस दूर में कितने सारे जगह जगह पे ठिकाने पे टिकते जाते हैं, अपना ठिकाना बनाते हैं, वहां कुछ दिन रहते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो इतने सारे हैबिटेट हैं, कोई भी डिग्रेड हो गया तो उनका पूरा का पूरा माइग्रेटरी पाथ बिगड़ जाएगा और ये विलुप्त हो सकते हैं। फिर पुअर डिस्पर्सर, वो स्पीशीज जो कि इजीली मूव नहीं कर सकते, जो डिस्पर्स नहीं कर सकते, वो क्या हो जाएंगे, बहुत ज्यादा चांस है उनके डिसअपियरेंस का, वो एक्सटिंक्ट हो जाएं। तो आप अगर देखें जैसे फ्लाइटलेस बर्ड्स ऑफ न्यूजीलैंड है ना, कौन सी फ्लाइटलेस बर्ड है, कीवी। तो अगर आप देखें वो सारी बर्ड्स हैं तो वो ज्यादा दूर तक नहीं फैल सकती, तो वो छोटे से इलाके में डिपेंड करती है एंड उड़ के दूर तो नहीं जा पाएगी। तो इतने से इलाके में यदि बिगड़ गया वहां का Environment, वहां का जो इकोसिस्टम है, तो वो डिस्पर्स करके, ऐसा नहीं है कि वो ऑस्ट्रेलिया में सिमिलर Environment ढूंढ के वहां चली जाएगी, वो वहीं की वहीं विलुप्त हो जाएगी। फिर स्पेशलाइज्ड फीडर और निश रिक्वायरमेंट, ये देखिए कोआला बेयर क्या खाता है, बस यूकेलिप्टस खाता रहता है। तो यदि यूकेलिप्टस के पेड़ काट दिए जाएं, डिफॉरेस्टेशन हो जाए, तो क्या होगा, ये अब सर्वाइव नहीं करेगा, ये बस यूकेलिप्टस खाना जानता है, तो ये कैसे सर्वाइव करेगा आने वाले दिनों में यदि यूकेलिप्टस के पेड़ काट दो तो वो भी दिक्कत है।
तो दोस्तों इसके साथ अब हम रेड डेटा बुक IUCN क्या-क्या पैरामीटर्स इस्तेमाल करती है इन सारे क्लासिफिकेशन के लिए, आइए उनको अब समझेंगे। तो अभी हमने क्या समझा? अभी हमने समझा वो क्या-क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जिसके अनुसार किसी भी स्पीशीज की सर्वाइवेबिलिटी डिपेंड हो सकती है। तो इसको हमने समझा। अब हम अगले टॉपिक पर, IUCN के टॉपिक पर जाने वाले हैं। चलिए तो नेक्स्ट अब हम देखेंगे सबसे पहले, सबसे पहले तो रेड डेटा बुक अगर आप देखें तो इसमें ये सारे लेबल्स हैं, not evaluated, data deficient, least concern, near threatened, vulnerable, endangered, critically endangered. इनको एक साथ क्या कहा जाता है? Threatened categories. Threatened categories में कौन-कौन है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, वल्नरेबल। और उसके बाद आप देखोगे उससे भी ज्यादा थ्रेट बढ़ता जाए तो वो एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड और एक्सटिंक्ट। तो ये क्या है ये सब समझेंगे। ये सब कुछ इन्हीं फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं। तो IUCN क्या फैक्टर्स का कंसिडर करती है? सबसे पहले पॉपुलेशन में कितनी रिडक्शन हुई है, पिछले 10 साल में इसकी जनसंख्या कितनी थी और अब कम होके कितनी हो गई है, कितने परसेंट से ड्रॉप किया है, वो क्या है? पॉपुलेशन रिडक्शन। नेक्स्ट है उसका ज्योग्राफिक रेंज, पहले इतने स्क्वायर किलोमीटर में था, अब कम होके इतने से ही स्क्वायर किलोमीटर में रह गया है, तो दैट इज ज्योग्राफिक रेंज। फिर पॉपुलेशन साइज, पहले पॉपुलेशन साइज अगर ऑटोमेटिकली उसकी जनसंख्या 250 से कम हो जाए तो ये फलाना प्रकार का IUCN क्लासिफिकेशन में आ जाएगा। 50 से कम हो जाए, भले पिछले 10 साल में 50 की 50 बनी हुई है, पर वो क्या होगा, कुछ क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो जाएगा। तो इस प्रकार का पॉपुलेशन साइज का भी एक वेरिएबल है, एक फैक्टर है। फिर आप देखोगे वेरी स्मॉल और रेस्ट्रिक्टेड पॉपुलेशन, छोटे से इलाके में ही रेस्ट्रिक्टेड है। एंड फिर इन सब के आधार पर एक क्वांटिटेटिव एनालिसिस की जाती है, एक मैथमेटिकल फंक्शन में इन सारे पैरामीटर्स को डाल के एक प्रोबेबिलिटी निकाली जाती है कि आने वाले दिनों में कितना चांसेस है ये एक्सटिंक्ट हो जाए। तो वो नंबर के आधार पे भी हम उसको किसी ना किसी नंबर, किसी ना किसी लेवल पे क्लासिफाई करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं अलग-अलग क्लासिफिकेशन। तो सबसे ऊपर क्या है? एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त हो चुका है। तो स्पीशीज को कहेंगे एक्सटिंक्ट हो जाए जब कोई डाउट ना हो कि उसकी आखिरी इंडिविजुअल अब पृथ्वी में नहीं है, वो विलुप्त हो चुकी है, वो मर चुकी है, तो क्या कहेंगे? एक्सटिंक्ट हो गया है। या फिर स्पीशीज को क्या किया जा सकता है? प्रिज्यूम्ड एक्सटिंक्ट।
प्रिज्यूम्ड का मतलब अनुमान है कि वो एक्सटिंक्ट हो गया है, ऐसा माना जा रहा है कि वो एक्सटिंक्ट हो चुका है। तो वो प्रिज्यूम्ड एक्सटिंक्ट होगा जब काफी सर्वे हो चुके हैं। कहां पे? उसके जो हैबिटेट हमें अब तक मालूम थे उस हैबिटेट को पढ़ा, या फिर जिस हैबिटेट में वो हो सकता है उस हैबिटेट में जाके सर्वे किया एट अप्रोप्रिएट टाइम्स, अलग सीजन में गए, अलग साल के दौर पे गए, दिन के अलग अलग टाइम पे गए, तो डायर्नल, सीजनल, एनुअल, एंड फिर भी हमें वो स्पीशीज ना मिला तो क्या बोल देंगे? प्रिज्यूम्ड एक्सटिंक्ट। तो ये सब कैटेगरी क्या है? एक्सटिंक्ट है। फॉर एग्जाम्पल तस्मानियन टाइगर, ये जो फोटो में देख रहे हैं ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता था, अब क्या हो गया है? एक्सटिंक्ट हो गया है। नेक्स्ट क्या है? एक्सटिंक्ट नहीं हुआ है पर वाइल्ड में एक्सटिंक्ट हो गया है, एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड। तो एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड यदि आप देखें तो इसमें स्पीशीज को कहेंगे वो एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड हो गई जब आखिरी स्पीशीज जो कैप, जो आखिरी स्पीशीज जंगल में, अब वो स्पीशीज नहीं है, वो स्पीशीज कहाँ है? या तो कैप्टिविटी में है यानी जय यानी कि जू में है, या फिर प्लांट है तो कहीं बोटानिकल गार्डन में कल्टीवेट किया जा रहा है। एंड इस वजह से वो अपने जंगल में जहां पाया जाता था पास्ट में, वहां पर नहीं पाया जाता। तो स्पीशीज को क्या कहेंगे? ये क्या है? प्रिज्यूम्ड, ये क्या है? एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड। इसके सिवा species presumed to be extinct in the wild भी हो सकती है, यानी कि एग्जॉस्टिव सर्वे किया उसके हैबिटेट्स में और उसके बावजूद वो नहीं मिला, तो क्या है? Presumed extinct in the wild. तो एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड क्या हुआ? मतलब वो जानवर बस और बस जू में या फिर ब्रीडिंग सेंटर में पाया जा रहा है, नेचुरली अपने हैबिटेट में नहीं पाया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड। तो स्पीशीज, अब देखिए यहां से ना कुछ यहां तक तो क्या था आपके पास मैथमेटिकल कैलकुलेशन पैरामीटर नहीं है, सब कुछ सिंपल है। आखिरी स्पीशीज गायब तो एक्सटिंक्ट, जेल अपने पास जू में भी नहीं है, बोटानिकल गार्डन में भी नहीं है, यानी in situ ex situ conservation में भी नहीं मिले तो extinct. Extinct in the wild मतलब एक्स सिटू में नहीं है, इन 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 सिटू में नहीं है, अब बस और बस आप देखो तो कहीं जू में, बोटानिकल गार्डन यानी एक्स सिटू में है। जब इन सिटू एक्स सिटू में भी नहीं तो एक्सटिंक्ट कर दिया। अब देखिए कैसे कैसे नंबर्स का इस्तेमाल होना शुरू होगा। तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड, जब बेस्ट अवेलेबल एविडेंस बताएं कि इनमें से कोई भी क्राइटेरिया मैच हो जाए तो उसको कहेंगे वो क्या है? Critically endangered.
पहला फैक्टर, पिछले 10 साल में इस स्पीशीज की पॉपुलेशन 90% से ज्यादा से कम हो गई हो। भले 5 लाख की पॉपुलेशन थी, मान लीजिए एक स्पीशीज था एक्स वाई जेड, उसकी 10 साल पहले जो पॉपुलेशन साइज थी वो 5 लाख थी और अब घट के 49,000 हो गई, तो वो क्या है, 10 साल में इतनी तेजी से कम हुई, यानी पक्का अगले 10 साल में खत्म हो सकता है ये। तो क्या हो गई, तो इसको कह देंगे क्रिटिकली इंडेंजर्ड। पॉपुलेशन साइज भले स्टेबल हो, पिछले 10 साल से 35 पॉपुलेशन साइज पे टिकी हुई है, तो, तो ऐसा तो नहीं है वो स्पीशीज को अगर 10 साल से उसकी पॉपुलेशन तो 35 से 38 हो गई, 35 से 38 हो गई, तो ऐसा तो नहीं कहेंगे कि स्पीशीज पे विलुप्ति का खतरा खत्म हो गया, नहीं। तो इसलिए एक फैक्टर पॉपुलेशन साइज की भी है, यदि उसकी नंबर लेस देन 50 है तो विलुप्ति के कगार पे है, फिर वो चाहे पॉपुलेशन बढ़े घटे कुछ भी हो। तीसरा, इन सब के आधार पे क्वांटिटेटिव एनालिसिस किया जाता है, यानी एक मैथमेटिकल फंक्शन बनाया है, कंप्यूटर में प्रोग्राम लिखा है, अलग-अलग इनपुट दे देते हैं, उसके बेसिस पे एक आउटपुट आता है जो कंप्यूटर बताता है कि इसके विलुप्ति के चांसेस इन डेटा के अनुसार आने वाले दिनों में इतना प्रतिशत है। तो यदि क्वांटिटेटिव एनालिसिस बोले कि आने वाले 10 साल में इसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सटिंक्शन 50% या उससे अधिक है, तो उसको किसमें डालेंगे, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में डालेंगे। Example, Bornean orangutan critically endangered है, ये आपके सामने है, बोर्नियो में पाया जाता है बॉर्नियन ओरंगुटान। नेक्स्ट है दोस्तों इंडेंजर्ड। कोई भी स्पीशीज इंडेंजर्ड होगी जब ये क्राइटेरिया मैच करे। पहला, पॉपुलेशन साइज रिड्यूस की हो 10 सालों में 70% या उससे ज्यादा। यहां पे कितना था 90%, यहां पे 70% टू 90% की रेंज में पॉपुलेशन साइज रिड्यूस की हो पिछले 10 सालों में, तो वो क्या है, endangered, 70 to 90%। Population size estimate की गई हो तो 250 से भी कम इंडिविजुअल्स पाए जा रहे हों, तो वो क्या है, इंडेंजर्ड। और क्वांटिटेटिव एनालिसिस कहे कि आने वाले 20 साल में 20% चांस है कि वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी, तो उसको डालेंगे इंडेंजर्ड। यहां पे कितनी थी 10 साल में 50%, यहां पे कितनी है 20 साल में 20%। तो क्या आपको ये फैक्टर्स याद रखने हैं, नंबर देखिए रफ नंबर याद रखिए, उससे ज्यादा आपको नहीं याद रखना। UPSC ने आज तक नहीं पूछा है क्राइटेरिया। ये जरूर इंपॉर्टेंट था जो मैंने आपको थ्योरी पार्ट कराई ना, क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, क्योंकि इस पर सवाल बन सकता है। घुमा के एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट से जोड़ के मैं सवाल पूछ सकता हूं, जिस प्रकार का UPSC सवाल बनाती है। Which of the following factors can be a reason which can push a species to extinction? तो उसमें ये सारे सवाल पॉइंट्स बना के सवाल पूछे जाए जा सकते हैं, पर यूजुअली UPSC इस प्रकार के सवाल नहीं पूछती है जिसमें नंबर्स नंबर्स खेल रही हो। फिर भी हो सके तो ऊपर ऊपर से याद जरूर रखिएगा। फॉर एग्जाम्पल बंगाल टाइगर क्या है? इंडेंजर्ड है। नेक्स्ट आता है वल्नरेबल क्राइटेरिया। वल्नरेबल क्राइटेरिया में पहला फैक्टर है रिडक्शन इन पॉपुलेशन। 10 साल में 50% से अधिक उसकी नंबर घटी हो, 50% टू 70%। यदि इस रेट से पिछले 10 सालों में उसकी जनसंख्या घटी है तो वो वल्नरेबल है। या फिर उस स्पीशीज की पॉपुलेशन 10,000 मैच्योर इंडिविजुअल से कम है। 10,000 मैच्योर इंडिविजुअल्स जो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, बच्चों की बात नहीं हो रही है, मैच्योर इंडिविजुअल्स। इसके सिवा आने वाले 100 साल में प्रोबेबिलिटी उसकी एक्सटिंक्शन की कितनी है? एटलीस्ट 10%। तो उसको कहेंगे भैया ये तो वल्नरेबल है। फॉर एग्जाम्पल इंडियन एलिफेंट जो आप फोटो में देख रहे हैं। फिर है near threatened species. Near threatened है यदि वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, वल्नरेबल वाले किसी भी क्लासिफिकेशन पे उनकी नंबर्स मैच ना करें, और तो उनको हम इस तरीके से मतलब बेसिकली क्या है, यदि उसकी जनसंख्या 10,000 से भी ज्यादा हो एंड रिडक्शन इन पॉपुलेशन हुई है पर 50% से कम हुई है, तो उसको हम डाल देते हैं नियर थ्रेटेंड। तो अगर इन तीनों में क्राइटेरिया में मैच ना करे, वल्नरेबल, इंडेंजर्ड, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, पर चांसेस हैं, बहुत क्लोज है उन सारे पैरामीटर्स के, क्लोज टू क्वालिफाइंग, या फिर लगता है एनवायरमेंटलिस्ट्स को कि आने वाले दिनों में वो थ्रेटेंड कैटेगरी में आ सकती है, तो उसको नियर थ्रेटेंड बोलेंगे। ओके, और एक चीज याद रखिए, critically endangered, critically endangered, endangered, vulnerable, इन तीनों कैटेगरी को कई बार एक साथ बोला जाता है। किस नाम से?
Threatened category. कई बार UPSC क्या पूछती है, which of the following species are threatened. तो जब वो पूछे थ्रेटेंड तो ढूँढने मत लगिएगा यहाँ पे थ्रेटेंड कहाँ है। थ्रेटेंड एक बास्केट ऑफ कैटेगरी है, उस बास्केट में तीनों के तीनों लेबल्स इंक्लूड हो जाते हैं। कौन कौन से? क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, वल्नरेबल। तो जब मैं बोलूं हाथी क्या है, इंडेंजर्ड है क्या? बिल्कुल हाथी इंडेंजर्ड है क्योंकि वल्नरेबल है। टाइगर इंडेंजर, टाइगर थ्रेटेंड है क्या? बिल्कुल टाइगर थ्रेटेंड है क्योंकि वो इंडेंजर्ड है। हाथी थ्रेटेंड है क्योंकि वो वल्नरेबल है। वैसे ही आप देखो ओरेंगुटैन, बॉर्नियन ओरेंगुटैन थ्रेटेंड है क्योंकि वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तो थ्रेटेंड क्या है? ये लेबल है, इस डब्बे का यही मतलब है, एक बड़ा सा बास्केट है। चलिए, तो नियर थ्रेटेंड क्या हुआ कि अभी थ्रेटेंड कैटेगरी में नहीं गया है, पर लगता है आने वाले दिनों में थ्रेटेंड हो सकता है। For example Indian wild ass कहां पाया जाता है? रन ऑफ कच्छ में पाया जाता है। क्या है? नियर थ्रेटेंड है। फिर आता है लीस्ट कंसर्न। लीस्ट कंसर्न जब उसको इवैल्यूएट किया, IUCN गई, जाके पढ़ाई लिखाई की, सारे स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की, और उसको लगता है कि ये जानवर तो बहुत ज्यादा है, अबंडेंट है एंड इसको अभी तो कुछ नहीं होने वाला, तो उसको क्या कहेंगे? Least concern. फॉर एग्जाम्पल ये भाई वाला जानवर क्या है? ये ब्लैक बक, क्या है ये? Least concern. फिर आप देखें डेटा डेफिशिएंट। डेटा डेफिशिएंट क्या हुआ? तो डेटा डेफिशिएंट आप अगर देखें कि IUCN गई इसके बारे में पता करने कि इसकी जनसंख्या कैसे वैरी कर रही है, आने वाले वक्त में बढ़ रही है, घट रही है, क्या हो रहा है, पर उनको डेटा ही नहीं मिला, वो अपना असेसमेंट कंप्लीट नहीं कर पाई, बीच में ही छोड़ना पड़ा और कहा कि अभी और डेटा हमें कंपाइल करना पड़ेगा, इस वक्त डेटा नहीं है, तो क्या कहेंगे? वो डेटा डेफिशिएंट है। तो ये स्पीशीज की कोई कैटेगरी नहीं है, तो ये कोई कैटेगरी नहीं है, ये बस IUCN ने क्या किया है, इस वक्त हमारे पास डेटा नहीं है, जल्दी डेटा लाएँगे तो उसको हम इन सब में जल्दी बता देंगे वो स्पीशीज किस कैटेगरी में है। और फिर है फाइनली नॉट इवैल्यूएटेड। तो दुनिया में इतने ज्यादा स्पीशीज हैं, तो नियरली 1.9 मिलियन स्पीशीज, 20 लाख से ज्यादा स्पीशीज हैं करीबन। तो वो सारे स्पीशीज अब तक IUCN एक एक को पकड़ के इवैल्यूएट तो नहीं कर सकती है, कुछ लिमिटेड स्पीशीज को ही कर सकती है। तो जिसको नहीं किया इवैल्यूएट उसको किसमें डाल देती है? Not evaluated. तो दुनिया में ज्यादा स्पीशीज क्या है, इवैल्यूएटेड या not evaluated? Obviously not evaluated. IUCN कहां से एक एक स्पीशीज को पकड़ पकड़ के इवैल्यूएट करेगी?
तो दोस्तों इसके साथ आपकी आज की क्लास होती है समाप्त। हम सारे के सारे IUCN के क्लासिफिकेशन को हमने कवर कर लिया है। अच्छा, आप लोगों से एक सजेशन लेना है। शंकर IAS में एक 4 या 5 पेज का टेबल है जिसमें 80-85 जानवर हैं और उन सब का क्या हैबिटेट है, क्या IUCN स्टेटस है, वो सारी चीजें कवर कराई गई हैं। तो देखिए वो फैक्चुअल ज्ञान है, तो आप लोग चाहते हैं मैं उसको कवर कराऊं यहाँ पे या फिर आप लोग खुद से करना चाहेंगे, मैं आपको PDF कंपाइल करके दे दूंगा अगले क्लास नोट्स के साथ। तो ये सजेशन आप लोग प्लीज़ बताइएगा मुझे। एंड तो snow leopard found in India, बिल्कुल स्नो लेपर्ड इंडिया में पाया जाता है, हम प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड भी कवर करेंगे, तो वो तो मैं कवर कराऊंगा ही, जितना भी भारत सरकार का अलग अलग स्कीम चल रहा है, प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, प्रोजेक्ट एलिफेंट क्या है, प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड क्या है, प्रोजेक्ट हंगुल क्या है, तो वो सब तो मैं कवर करवाऊंगा। घड़ियाल के लिए क्या कर रहे हैं, ठीक है, खुद से कर लेंगे, खुद से कर लेंगे, ठीक है। एमसीक्यूज देखिए, एमसीक्यूज कराना है, पर इस वक्त मैं प्रायोरिटी चाहता हूं कि अप्रैल के अंत तक मैं Environment खत्म करवा दूं, तो इस वजह से मैं थोड़ा हॉल्ट कर दिया हूं एमसीक्यूज, क्योंकि पर्पस अभी इमरजेंसी में ये खत्म कराना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको प्रायोरिटी ज़्यादा है। PDF भेज दूंगा मैं, PDF भेज दूंगा मैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। Thank you Swapnil, thank you Swapnil. चलिए, ये खुद से क्वेश्चन आता है वहाँ पे इंडियन हैबिटेट, ठीक है, इससे खुद से क्वेश्चन आएगा, इंडियन हैबिटेट से आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है, तो खुद से करेंगे वो वाला पार्ट, एंड फिर भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं एंड उसके अनुसार। तो जब भी Unacademy आपको बता दूं, Pathfinder Test Series चल रही है Monday to Saturday, and KC10 से आप इसको अनलॉक कर सकते हैं। बाकी जब भी Unacademy पर आए, use the code KC10 and इससे बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional को कवर करती है। तो thank you so much for joining and have a great day.